नमस्कार मैं दिनेश पाठक डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम प्राविधीक विश्विद्याले उत्रप्रदेश के ओफिसिल यूटूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है सामान ग्यानेवम करेंट अफेर्स की अगली कड़ी में नागरिक्ता संसोधन कानून 2019 पर बिस्तार से जानकारी देंगे आईए सबसे पहले जानते हैं कि आखिरी क्या है नागरिक्ता संसोधन कानून 2019 नागरिक्ता संसोधन कानून 2019 में अफगानिस्तान बांगला देश और पाकिस्तान से आए हिंदू सिख बौध जैन पार्शी और क्रिस्टियन धर्मों के प्रवासियों के लिए नागरिक्ता के नियम को आसान बनाया गया है पहले किसी ब्यक्ति को भारत की नागरिक्ता हासिल करने के लिए कम से कम पिछले 11 साल से यहां रहना अनिवार था इस नियम को आसान बनाकर नागरिक्ता हासिल करने की अवधी को एक साल से लेकर 6 साल कर दिया गया है यानि इन तीन देशों से उपर उलखित छे धर्मों के बीते एक से छे सालों में भारत आकर बसे लोगों को यहां की नागरिक्ता आसानी से मिल सकेगी आसान सब्दों में कहा जाए तो भारत के तीन मुसलिम बहु संख्यक पडोसी देशों से आए गैर मुसलिम प्रवासियों को नागरिक्ता देने के नियम को आसान बनाया गया है अगर कौन है अवायत प्रवासी नागरिक्ता कानून 1955 के मुताबिक अवायत प्रवासियों को भारत की नागरिक्ता नहीं मिल सकती है इस कानून के तहट उन लोगों को अवैद प्रवासी माना गया है जो भारत में वैद यात्रा दस्ताबेज जैसे पास्पोर्ट और वीजा के बगर घुसाए हो या फिर बैस दस्ताबेज के साथ आये हो लेकिन उनलिखित अवधि से जादा समय तक यहां रुक जाएं को या तो जेल में रखता जा सकता है या फिर बिदेशी अधिनियम 1946 और पास्पोर्ट जो भारत में प्रवेश करने का अधिनियम 1920 के तहट वापस उनके देश भेजा जा सकता है लेकिन केंद्र सरकार ने वर्स 2015 और 2016 में उपरोग तो 1946 और 1920 के कानूनों में संसोधन करके अफगानिस्तान, बांगला देश और पाकिस्तान से आए हिंदू, सिख, बौध, जैन, पार्सी और क्रिस्टिन को छूट दे दी है इसका मतलब यह हुआ कि इन धर्मों से संबंद रखने वाले लोग अगर भारत में बैस दस्तावेजों के बगैर भी रहते हैं तो उनको ने तो जेल में डाला जा सकता है और ने उनको निर्वासित किया जाएगा यह छूट उपरोग्त धार्मिक समुह के उन लोगों को प्राप्त है जो यह 30 दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत आये हैं इन ही धार्मिक समुहों से संबंद रखने वाले लोगों को भारत की नागरिक्ता कानून 1955 में संसोधन के लिए नागरिक्ता संसोधन विधेक 2016 संसद में पेस किया गया था अब आपको होगी इस विधेक का क्या हुआ इस विधेक को 19 जुलाई 2016 को लोग सवाम पेस किया गया था और 12 अगस्त 2016 को इसे संजुक्त संसदीय कमेटी के पास भेजा से पास कराने की जरूरत आखिर क्यों संसदिय प्रक्रियाओं के नियम के मुताबिक अगर कोई विध्यक लोकसभा में पास हो जाता है लेकिन राजसभा में पास नहीं हो पाता और लोकसभा का कारेकाल समाप्त हो जाता है तो वह विध्यक निश्प्रभावी हो जाता है यान उसको फिर से दोनों सदनों में पास कराना होता है। वहीं राजसभा से सम्महनित नियम अलग है। अगर कोई विध्यक राजसभा में लंबित हो और लोकसभा से पास नहीं हो पाता और लोकसभा भंग हो जाती है तो वह विध्यक निस्प्रभावी नहीं होता। चूंकि यह बिध्यक राजसभा से पास नहीं हो पाया था और इसी बीच सोलावी लोकसभा का कारेकाल समाप्त हो गया इसलिए इस बिध्यक को फिर से दोनों सदन में पास कराना पड़ा राश्रपती के हस्ताक्षर के बाद यह कानून बन गया